हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका sehatvidya यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड, आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IR Thermometer के बारे में कि IR Thermometer होता क्या है, इसका उपयोग कैसे करते हैं और इसको उपयोग करने के हमें फ़ायदे क्या क्या हैं। IR Thermometer एक मेडिकल डिवाइस है जिसका उपयोग हम हमारे शरीर में तापमान मापने के लिए करते हैं। यह thermometer हमें आ, हमारे शरीर साथ ही साथ किसी ऑब्जेक्ट दोनों के ही temperature को मेजर करने का मेजर करने के काम आता है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं कि अब हम इस IR Thermometer का उपयोग कैसे करें। सो IR इस thermometer में देखिए ये डिस्प्ले है जिसमें जो हम मेजर करते हैं तो जो रीडिंग आती है वो इस डिस्प्ले में शो होता है। साथ में ये बटन दिया हुआ है जिसमें आप ये बड़ा बटन देख सकते हैं, ये मोड चेंज करने का। इससे हम ये देखते हैं कि जो temperature दिखाया गया है वो फ़ारेनहाइट में है या सेल्सियस में है। ये IR Thermometer दोनों ही यूनिट में temperature को मेजर कर सकता है, फ़ारेनहाइट में भी कर सकता है, साथ ही सेल्सियस में भी कर सकता है। बस हमें इसके मोड को चेंज करना होता है। और इसमें ये बटन लगा हुआ है जिससे हम ऑन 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 करके इसको थर्मा इसे ऑन करने के बाद हम चेक करते हैं कि त, हमारे शरीर का या फिर हम जिस ऑब्जेक्ट का temperature मेजर कर रहे हैं वो temperature कितना है। तो चलिए मैं अब आपको temperature चेक करके दिखाता हूँ कि हम इसका temperature कैसे चेक करें। तो चलिए अब मैं आपको temperature मेजर करके बताता हूँ। जैसे ही आप देख रहे हैं कि ये IR Thermometer ऑन हो चुका है। अब देखिए मैं इसको ये बटन को दबाने पर ये आप देख सकते हैं इसमें जो temperature दिखा रहा है 35.6 डिग्री सेल्सियस। ये अभी जो दिखा रहा है ये डिग्री सेल्सियस में दिखा रहा है। ये तो मैंने अपने शरीर का तापमान मेजर किया। अब चलिए मैं किसी ऑब्जेक्ट का temperature मेजर करके आपको दिखाता हूँ। जैसा कि अब आप देख रहे हैं मेरे हाथ में मोबाइल है। अब मैं इसका आपको temperature मेजर करके बताता हूँ। देखिए अब आप देख सकते हैं कि जो ऑब्जेक्ट का temperature है वो 36.1 डिग्री सेल्सियस दिखा रहा है। सो फ्रेंड, जैसा कि आप इसको जब यूज करेंगे तो आप देखेंगे अगर temperature कहीं बहुत ज़्यादा होगा तो इसके लाइट, ये जो आपको ग्रीन कलर की लाइट दिख रही है, लाइटों में भी चेंजेस आते हैं। अगर आप किसी कूल temperature में मेजर करेंगे temperature तो वहाँ वो अलग लाइट दिखाई देगा और कहीं बहुत ज़्यादा हीट होगा तो वहाँ पे अलग लाइट दिखाई देगा। तो चलिए मैं आपको फिर से एक बार अपने अपने बॉडी का temperature मेजर करके दिखाता हूँ। देख, जैसा कि आप देख सकते हैं अभी भी ये thirty five, thirty five point six degree Celsius ही दिखा रहा है। सो फ्रेंड, हमारे बॉडी का जो नॉर्मल temperature होता है वो thirty one, thirty, sorry, thirty six point one degree Celsius से लेके thirty seven point two degree Celsius तक होता है, जो हम नॉर्मल कंसीडर करते हैं। फ्रेंड, अगर अब इस thermometer की एक्यूरेसी की बात करें तो ये thermometer में वन और टू परसेंट का ही डिफरेंस होता है, बाकी ये रीडिंग सही बताता है। फ्रेंड, जब भी आप IR Thermometer का उपयोग करें, जिस जहां से भी आप temperature को मेजर कर रहे हैं उससे बीच की दूरी तीन से पाँच सेंटीमीटर हो। और इस मेजर करने के लिए आप या अपने माथे पर फोरहेड पे फोरहेड से temperature ले सकते हैं या फिर अपने हैंड से ले सकते हैं। इन दोनों जगहों से ही temperature मापें।
फ्रेंड, इस IR Thermometer का सबसे अधिक उपयोग हुआ हमें ये कोरोना महामारी में, क्योंकि इसमें हमें एक दूसरे से सोशल डिस्टेंसिंग बना कर रखनी थी, तो इसलिए इस Thermometer का उपयोग बहुत ज़्यादा हुआ। तो चलिए हम जानते हैं इसके फायदे क्या क्या हैं। सो फ्रेंड, जैसा कि हम पहले उपयोग करते थे ये डिजिटल Thermometer आज भी उपयोग होता है, बट जब से कोरोना आया, कोरोना महामारी आई, तब से इस IR Thermometer का उपयोग बहुत ज़्यादा होने लगा। जैसे कि हम इस डिजिटल Thermometer का उपयोग करते हैं तो हमें इसको अपने आर्मपिट में, अंडर आर्म में रखना पड़ता है या फिर माउथ में रखना पड़ता है, जो, जो जिससे हमारे बॉडी का कांटेक्ट होता है। बट ये IR Thermometer यूज करने के हमें ये फायदा है कि इसे हमें किसी कांटेक्ट नहीं होता, किसी से कांटेक्ट नहीं होता, जिससे कि किसी भी प्रकार की डिजीज का ट्रांसमिशन के चांसेस बहुत कम होते हैं और वो बहुत ही इजी टू यूज है, कन्वीनियंट है, इसीलिए हम IR Thermometer का उपयोग करते हैं। फ्रेंड, उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो देख के IR Thermometer का उपयोग कैसे करना है वो समझ आ गया होगा। अगर अभी भी आप Thermometer से जुड़ी और भी कुछ जानकारियां पढ़ना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट sehatvidya डॉट कॉम पे विजिट करके वहां से Thermometer के बारे में बहुत सारी जानकारियां और भी सेहत से जुड़ी जानकारियां प्राप्त कर सकते हैं। तो हमारी वेबसाइट sehatvidya डॉट कॉम पे जरूर विजिट करें। Thank you so much. Video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।